नमश्कार मैं हूँ मिनाक्षी गुपतो और आप देख रही हैं नेक्स नाइन लाइफ और स्वागत है आपका हमारे इस खास कारेक्रम में हिंदी सिनेमा की एक अलग ही मुकाम पर पहुँच चुकी अभिनेत्री वहिदा रह्मान के अभिने अनृत्या कोशल की आज भी तारीफ होती है वहिदा रह्मान भले ही अब सीधे फिल्मों से नहीं चुड़ी है लेकिन वो कला करम के दिवानों के लिए प्रिणन श्रोथ है हाल ही में वहिदा ने डांस दिवाने थ्री शो में आशा पारेक, हेलन, रंजीत और प्रेम चोपडा के साथ बता और स्पेशल अतीती भाग लिया था इस दोरान उन्होंने भरत नाट्यम सीखने का एक किस्सा सुनाया जिसे दर्शक उन्हें काफी पसंद किया उन्होंने वहिदा ने बताया कि उन्हें डांस सीखने के लिए अपनी कुंडली बनवानी पड़ी थी, वहिदा ने बताया कि जब मैं चेननी में थी उस वक्त मैं भरत नाट्यम सीखना चाह रही थी, तो जिस गुरू को मैंने ढूंडा वो बहुत मशूर थे, मैंने अपने दोस्त से कहा कि मुझे इनी से सीखना है, नित्य सिखाने वाले गुरू जी ने कहा कि मुझे इसे नहीं सिखा सकता, क्योंकि ये मुसल्मान है और वो अपने भाव जैसे पदम, बनन ये सब नहीं कर पाईगी, जब मैंने बहुत जिद की तो गुरू जी ने मेरी कुंडली मंगवाई जो की मेरे पास नहीं दी, क्योंकि हमारे में ये नहीं बनता, वहिदा रह्मान ने बताया कि इसके बाद उन्होंने मेरी जन्म तारीक मांगी और खुद ही कुंडली बनाई, कुंडली दे कर गुरू जी को अशर्य हुआ, और काहा कि कुंडली के अनुसार वहिदा मेरी आक वीडियो भी बनाया, पान कहें सहिया हमारों गाना तीसरी कसम फिल्म में फिल्माया गया था, शो के दौरान वहिदा ने कुछ मज़िदार किस से भी साजा किये, उन्होंने बताया कि आशा और हिलन उनकी पक्की सहलिया है, शो में पांचों सितारों के मशूर गाने पर डा आती साथ हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन लाइफ को भी सब्सक्राइब करें